अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Brijkanya को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएँ।
दोस्तों, बेटी का विवाह हर माता पिता के लिए विभिन्न भावनाओं से पूरित होता है। एक और इस बात की खुशी है कि वो अपने घर जाएगी, अपना नया संसार बसाएगी और अपना खुद का नया परिवार पाकर ज़िंदगी को आगे बढ़ाएगी। उसे एक ऐसा जीवन साथी मिलेगा जो उसे खुश रखेगा, लेकिन साथ ही दिल में एक गम भी होता है कि वो दूर चली जाएगी। जब जब उसे देखने का मन होगा वो पास नहीं होगी। माता पिता के साथ साथ स्वयं पुत्री के मन में भी विभिन्न बातें होती हैं जो शादी के समय वो किसी से कहने में असमर्थ होती है। खुशी के साथ ही उसे भी अपने अपनों से दूर होने का दर्द सताता है, लेकिन ये तो जग की रीति है। बेटियों को विदा होकर एक ना एक दिन जाना ही होता है। ये बात जानते हुए भी माता पिता पुत्री के जन्म से लेकर बड़े होने तक उसकी शादी के सपने देखते हैं। शादी के लिए कैसा वर चुने, कैसा घर हो, कैसे लोग हो, वो खुश होगी या नहीं, शादी के लिए कैसी तैयारियाँ हों और अपनी खुशी व्यक्त करते हुए उसे कैसे तोहफे दिए जाएँ, ये भी माता पिता के दिमाग में घूमता रहता है। इसके लिए वो वर्षों पहले से ही योजनाएँ बनाना आरंभ कर देते हैं। उसे देने के लिए छोटी छोटी वस्तुएँ बटोरते हैं। ये वस्तुएँ माता पिता का प्यार बनकर पुत्री के साथ जाती है। ये प्यार उसकी ताकत बने, उसे जीवन में हमेशा परिस्थितियों से लड़ने की हिम्मत देता रहे, यही आशा रहती है माता पिता की। भारत की प्राचीनतम विद्या ज्योतिष शास्त्र में इस बात का उल्लेख किया गया है कि आप अपनी पुत्री को शादी के समय जो तोहफा देते हैं वो उसकी आने वाली खुशियों का निर्धारण करता है। शादी के समय पुत्री को कुछ चीजें उपहार स्वरूप देनी चाहिए, जैसे कि डबल बेड का पलंग, बिना जोड़े वाला डबल बेड वाला गद्दा, हाथ का पंखा, डिनर सेट, कमरबंद, नाक की नथ, पाँव की बिछिया, पायल, श्रीफल इत्यादि। ये सभी वस्तुएँ उसके आने वाले शादीशुदा जीवन के लिए शुभ साबित होंगी। शादीशुदा रिश्ते की डोर बहुत नाजुक होती है, इसे संभालने के लिए बड़े जतन करने पड़ते हैं। इसके बावजूद कुछ लोगों की शादीशुदा जिंदगी में परेशानियाँ आ ही जाती है। इसलिए आज हम उन तमाम समस्याओं के समाधान के लिए सबसे सरल और अचूक उपाय बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि आखिर इस खूबसूरत रिश्ते में परेशानियाँ आती क्यों हैं।
शादीशुदा ज़िंदगी में परेशानी आने के कई कारण हो सकते हैं, लेकिन ये रिश्ता इतना नाजुक होता है कि अक्सर कुछ बनाने की कोशिश में बहुत कुछ बिगड़ जाता है। इसलिए शादीशुदा रिश्ते को बेहतर बनाने के लिए कोई भी उपाय करने से पहले समस्या को बारीकी से समझ लेना चाहिए। तो आइए पहले जान लेते हैं कि इतने कुंडली मिलान और जाँच परख के बावजूद आखिर शादीशुदा ज़िंदगी में बाधाएँ आती क्यों है। तो चलिए जानते हैं वैवाहिक जीवन में आने वाली बाधाओं का कारण। ज्योतिष के लिहाज से शुक्र या बृहस्पति के कमज़ोर होने से वैवाहिक जीवन में समस्याएँ आती है। कभी-कभी जाने अनजाने छोटी-छोटी गलतियाँ भी वैवाहिक जीवन में मुश्किलें पैदा कर देती है। दो लोगों के सपनों और महत्वाकांक्षाओं में टकराव भी अक्सर शादीशुदा जीवन खराब करने का कारण बनता है और कुछ मामलों में किसी तीसरे का दखल भी शादीशुदा रिश्तों में दरार पैदा कर देती है। जब दो लोग उम्र भर साथ चलने की कस्में खाते हैं, तब कोई नहीं सोचता कि इस खूबसूरत रिश्ते में परेशानियाँ भी आ सकती है। लेकिन अगर दुर्भाग्य से आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में कुछ परेशानियाँ आ ही गई है तो तनाव ना लें, क्योंकि कुछ उपाय से आपकी इस समस्या का भी समाधान हो सकता है। लेकिन उन उपायों को करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। कैसे करें सुखी वैवाहिक जीवन के उपाय, चलिए इस बारे में आपको बताते हैं कि आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है। अगर आप सुखी वैवाहिक जीवन के लिए कोई उपाय करने जा रहे हैं तो कुछ सावधानियाँ रखनी बेहद ज़रूरी है। एक साथ कई उपाय ना करें, क्योंकि एक साथ केवल एक या दो उपाय ही सफल हो सकते हैं। अगर विवाद शादीशुदा रिश्ते से जुड़ा है तो छोटी-छोटी बातें भी बड़ी होते देर नहीं लगती। अगर आपके विवाह के बंधन ढीले पड़ने लगे हों या आपके जीवन साथी के साथ आपका तालमेल दिन ब दिन खराब होता जा रहा हो, तो ये उपाय आपके रिश्ते में नई जान डाल सकते हैं। तो अगर आप एक बार फिर अपनी शादीशुदा जिंदगी को खुशहाल बनाना चाहते हैं तो आप ये उपाय करें। पत्नी को पति के बाईं ओर ही सोना चाहिए। सोने के लिए हमेशा एक ही लंबे तकिए का प्रयोग करें। अलग-अलग गद्दों और तकियों का प्रयोग ना करें। सोने के कमरे का रंग या तो हल्का गुलाबी रखें या हल्का हरा। कभी भी शयन कक्ष में गाढ़े रंग का प्रयोग ना करें। पीले रंग या इससे मिलते जुलते रंग का प्रयोग कभी भी सोने के कमरे में ना करें। शुक्रवार को पति पत्नी को एक साथ फूलों की खरीदारी करनी चाहिए। इस खरीदारी में केवल गुलाब या सफेद फूल खरीदें और उन फूलों को सोने के कमरे में अपने बिस्तर के सिरहाने लगाएँ, यानी कि अपने बेडरूम में अपने बिस्तर के सिरहाने आपको ये फूल लगाने चाहिए।
पति पत्नी सोते समय पूर्व या दक्षिण दिशा की तरफ़ सिर करके सोए। पैरों की तरफ़ बहते हुए जल की बड़ी सी तस्वीर लगाए। वैसे तो दोस्तों आपको अपने कमरे में, अपने बेडरूम में बहते हुए जल की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए, ना ही घर में कहीं पर भी लगानी चाहिए। लेकिन अगर आप लगाना भी चाहते हैं तो पैरों की तरफ़, यानी आपके बेडरूम में आप जिस दिशा में पैर करके सोते हैं, उस दिशा की दीवार में आप बहते हुए जल की बड़ी सी तस्वीर लगाएँ। इससे पति पत्नी के बीच के कलेश खत्म होते हैं। सोने के कमरे में देवी देवताओं की प्रतिमा या चित्र लगाने से बचना चाहिए। किसी भी शुक्रवार को हल्की सुगंध वाला इत्र या परफ्यूम खरीदें। पति पत्नी उसी इत्र या परफ्यूम का प्रयोग करें, कभी भी बहुत तीखी सुगंध का प्रयोग ना करें। शुक्रवार को देवी को सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएँ। इसके बाद साथ में उस मिठाई को प्रसाद की तरह ग्रहण करें। इस दिन खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। कुछ और उपाय भी हैं, जैसे हर दिन विवाहित जोड़े को भगवान सूर्य को अर्घ देना चाहिए। विशेष ध्यान रखें, आपसी रिश्तों में मिठास के लिए जल में थोड़ा गुड़ मिला लें। दाम्पत्य जीवन को सुखमय बनाने के लिए पति को नियमित तौर पर हर रात किशमिश वाले दूध का सेवन करना चाहिए और पत्नी को हमेशा सोने की चूड़ियाँ पहननी चाहिए। शुक्रवार के दिन भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी को रस वाली मिठाई का भोग लगाएँ और प्रसाद के तौर पर पति पत्नी दोनों इसे ग्रहण करें। ना चाहते हुए भी आपसी कलह हो रहा हो तो लाल कपड़े में मसूर की दाल, रक्त चंदन बाँध लें और ईश्वर से प्रार्थना करें। अब इस पोटली को बहते जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा ग्यारह मंगलवार तक करने से दाम्पत्य सुख में वृद्धि होने लगती है। घर में जब किसी कन्या की विदाई होती है तो पूरे परिवार का माहौल गमगीन हो जाता है। हर सदस्य की आँखें नम हो जाती है। खासकर माता-पिता ये सोचकर अधिक दुखी हो जाते हैं कि पता नहीं ससुराल में हमारी लाडली बिटिया को सुख मिलेगा या दुख। ऐसे में घबराइए मत। आइए हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे और उपाय जिनसे आपकी लाडली बिटिया ससुराल में दुख नहीं सुख भोगेगी। अगर आप ससुराल पहली बार जा रहे हैं तो अपने घर में एक नारियल लेकर जाएँगे और उसे अपने पूजा घर में स्थापित करके नियमित पूजा करेंगे तो ऐसा करने से पति पत्नी में आपसी प्रेम बना रहेगा। शादी के बाद पहली बार जब कन्या ससुराल जाए तो अपने घर सात हल्दी की गांठें साथ ले जाएँ और फिर एक पीले कपड़े में बांधकर अपनी अलमारी में रख दें। ये उपाय करने से धन की बरकत बनी रहेगी। दोस्तों, कन्या अपनी विदाई के समय अपनी माँ से थोड़ा सिंदूर ले ले और ससुराल में उसी सिंदूर को अपनी मांग में लगाएँ। ऐसा करने से सौभाग्य में वृद्धि होती है और कन्या का पति उसे जी जान से प्यार करता है। साबुत काले उड़द में हरी मेहंदी मिलाकर जिस दिशा में वर वधू का घर हो उस दिशा में फेंक दे। ऐसा करने से दोनों में आपसी प्रेम बना रहता है।
अगर विवाहित स्त्री सात साबुत हल्दी की गांठें, पीतल का एक टुकड़ा, थोड़ा सा गुड़ लेकर अपने ससुराल के दरवाजे पर डाल दे, ससुराल वाले कन्या से प्रेम करते हैं और उसका मान सम्मान करते हैं। विवाह के बाद जब कन्या की विदाई हो रही हो तो एक लोटे में गंगा जल लेकर थोड़ी सी हल्दी, एक तांबे का सिक्का कन्या के सिर पर से सात बार उतारकर किसी निर्जन स्थान पर फेंक दे। ऐसा करने से कन्या अपनी ससुराल में सदैव सुखी रहेगी। कन्या पहली बार ससुराल जाते समय अपनी माँ से चार तांबे की कीले उधार रूप में लेकर उन्हें अपनी ससुराल के सोने वाले बेड के चारों पायों में लगा दे। ये उपाय करने से पति पत्नी में आपसी रिश्ते हमेशा मधुर बने रहते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान से उपाय जिनसे कन्या अपने ससुराल में हमेशा खुश रहेगी। साथ ही हमने आपको बताया कि आपको अपनी बेटी को उपहार में क्या देना चाहिए जिससे कि उसका दाम्पत्य जीवन हमेशा सुखी रहे। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। जय माता दी।